हेलो, आप सभी कैसे हैं? अभी इस video में हम चौपन सौ तैंतीस में आठ का divide kaise kare, या इसको हम ऐसे भिन्न के रूप में भी लिख सकते हैं। आठ का divide कब कर पाते हैं? जब दिए गए संख्या इससे बड़ा हो। तो यदि एक अंक की संख्या तो पहले एक अंक के साथ तुलना करो, क्या ये आठ से बड़ा है? देखिए, divide करने का सबसे आसान तरीका समझने का प्रयास करेंगे। video बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस video को पूरा देखिए। क्या ये आठ से बड़ा है? नहीं है, तो फिर अगला अंक शामिल कर लो। अब आठ से बड़ा है, यस। आठ का टेबल, आठ का पहाड़ा कितनी बार लेंगे? चौपन से बड़ा ना है। लगाओ दिमाग, आठ का पहाड़ा बोलना शुरू करते हैं। एक आठ आठ बे आठ सोलह, तीन आठ चौबीस, चार आठ बत्तीस, पाँच आठ चालीस, छः आठ अड़तालीस। छः बार लेते हैं, चौपन के बिल्कुल नज़दीक पहुंच गए। यदि सात बार लेंगे तो चौपन से बड़ा आ रहा है, सात आठ छप्पन, जो कि इससे बड़ा है। ठीक है, ये भी ध्यान रखें, जितनी बार divide करेंगे उससे एक बार और आगे divide लेकर भी देखेंगे। ठीक है, फिर हमने घटाया, कितना आ गया? छः आ गया। अब हम क्या करते हैं, ऊपर से एक अंक यहाँ ले आते हैं। आठ आठ चौंसठ, आठ बार लेंगे तो इससे बड़ा आ गया, लेकिन सात बार लेते हैं, फिर हमने इसको घटाना होता है। तेरह में से छः गया, कितना आ गया? सात। ऊपर से नौ आठा बहत्तर, नौ बार लेंगे बहत्तर आ रहा है। फिर हमने घटाया, कितना आ गया? एक। अब आप में से कोई बच्चा बोलेगा कि सर यहाँ अब अंक नहीं है, ख़त्म हो गया, अंक नहीं है, अंक ख़त्म हो गए, तो क्या करेंगे आगे divide करने के लिए? सर पॉइंट लो और इसके साथ जीरो लिख दो, divide हो जाएगा एक बार, कितना आ गया? आठ। फिर सर घटा दो, दो आ गया, पॉइंट लगा रखा है तो क्या करना है, घटाते जो संख्या है इसके साथ एक ज़ीरो लिख देना है। फिर divide हो गया दो बार, कितना आ गया? सोलह। फिर हमने घटा दिया, आ गया चार, पॉइंट लगा रखा जीरो आ गया, भाग गया पाँच बार, आ गया चालीस, फिर घटा दिया, आ गया ज़ीरो। ये ज़ीरो सेंस फल है, ये आपका क्या है? भागफल है। इसके बराबर अपना क्या लिखते हैं? भागफल लिखते हैं। धन्यवाद।